जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। और आज जो आपका Bihar Madh Nishedh Daroga की जो परीक्षा सोलह जुलाई दो हज़ार तेईस यानी कि आज आपका जो रविवार है और रविवार को जो तिरपन सीटों के लिए Bihar Madh Nishedh Daroga की जो भर्ती आई थी, इसका एग्ज़ाम आज सोलह जुलाई को संपन्न हो चुका है। और जो लोग भी इस एग्ज़ाम में बैठे हैं, उम्मीद करते हैं आप सभी का एग्ज़ाम बहुत अच्छा गया होगा। ठीक है, आइए हम लोग आज के जो एग्ज़ाम में जो आपके प्रश्न पूछे गए थे, आप ही के माध्यम से कुछ प्रश्न हमारे पास आ पाए हैं, जिसका मैं आप सभी को सौ प्रतिशत सही जवाब बताने वाला हूं। इसलिए आप सभी लोग इस वीडियो के माध्यम से अपने आंसर को देख लीजिए कि आपने आंसर क्या लगाया है। और कुछ प्रश्न का लैंग्वेज अगर आप सभी को अलग मिले तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आप ही लोग एग्जाम में बैठे थे। ठीक है, तो चलिए हम लोग अपने वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि हम नंबरिंग के माध्यम से कुछ प्रश्न को लिखे गए हैं लिखे हुए हैं, जैसा कि कुछ नंबर के माध्यम से हम वन टू थ्री करके प्रश्नों को लिखे हुए हैं। वास्तव में यह आपके एग्जाम पेपर के नंबरिंग नहीं है, आप लोग इस भ्रम में मत रहिएगा। ठीक है, चलिए तो अपने प्रश्नों को हम लोग देख लेते हैं। जैसा कि पहला प्रश्न हम लिखे हुए हैं कि तापमान का एस आई यूनिट क्या है। देखिए, आपसे टेम्परेचर का एस आई यूनिट पूछा गया था और आप सभी को पता है कि यह फिजिक्स से पहला जो आपका मात्रक और मापन का जो चैप्टर है, उस चैप्टर से प्रश्न को उठाया गया है। और एस आई यूनिट में तापमान का जो मात्रक होता है केल्विन होता है, सेल्सियस नहीं होता है। ठीक है, तो अगर आप सभी लोग केल्विन लगाए हुए हैं, आपका जवाब बिल्कुल सही है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे देखिए, आपका अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था कि दो हज़ार तेईस का I P L match किस टीम ने जीता। देखिए, I P L से करेंट के रूप में आपसे प्रश्न पूछा गया था और ध्यान दीजिए, विजेता टीम सी एस के यानी कि चेन्नई सुपर किंग है, जबकि उप विजेता क्या है तो जी टी है, गुजरात टाइटन, जिसके कप्तान कौन है, हार्दिक पांड्या। और सी एस के के कौन कप्तान थे आप सभी लोग बताइए, यानी कि रविंद्र जडेजा, आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आप सभी से पूछा गया था तीन नंबर, केंद्रीय सतर्कता आयोग के अध्यक्ष कौन है। देखिए, वर्तमान में ऐसे करके प्रश्न पूछा गया था तो श्री पी के श्रीवास्तव का नाम आप लोग अगर सही जवाब लगाए हुए हैं अपने पेपर में तो सही है, जो उनतीस मई दो हज़ार तेईस को पदभार को क्या किए थे, संभाले थे। ठीक है, चलिए चौथा प्रश्न आपके सामने था, राष्ट्रपति शासन सबसे पहले बिहार में कब लागू हुआ? देखिए राष्ट्रपति शासन बिहार में सबसे पहले उन्नीस सौ अड़सठ में लागू हुआ था और मुख्यमंत्री उस समय थे भोला पवन शास्त्री थे। कौन थे? भोला पवन शास्त्री थे मुख्यमंत्री, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने था पाँच नंबर। देखिए इस सीरीज का पाँच नंबर आपके पेपर ओरिजिनल पेपर का पाँच नंबर नहीं, लेकिन आपके पेपर में प्रश्न था, ठीक है। एक प्रश्न आपसे था कि बिहार सॉरी विधान परिषद विधानसभा के होते हैं तो एक तिहाई ऐसे करके ऑप्शन में कुछ था, आप लोग बताइए कमेंट में क्या था, चूंकि तो आप ही लोग तो बैठे थे एग्जाम में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपके सामने छः नंबर, किसी वस्तु का पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा पर भार कितना होता है? फिजिक्स से प्रश्न था और एक बटा छः होता है। अगर एक बटा छः आप सभी लोग सही किए हैं, बिल्कुल आपका जवाब सही है। अगला प्रश्न आपसे था जी डी पी यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी कि जी डी पी से परिभाषा पूछा गया था या कोई तुलनात्मक प्रश्न था, आप सभी लोग कमेंट में बताइए। देखिए इस प्रश्न के हम इस प्रश्न से पुष्टि नहीं हो पाए कि आखिर इससे क्या पूछा गया था, लेकिन जी डी पी से आपका प्रश्न था, आप कमेंट में हमें जरूर बताइए कि प्रश्न क्या था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपसे था, देख लीजिए कि गागर में सागर मुहावरे का सही अर्थ। देखिए हिंदी से प्रश्न पूछा गया था, गागर में सागर मुहावरे का सही अर्थ, तो थोड़े पानी में बहुत कहना इसका सही अर्थ होता है। अगर आप सभी लोग जो भी ऑप्शन में थोड़े में बहुत कहना था, आप लोग अगर ऑप्शन लगाए हुए हैं जिस ऑप्शन में यह शब्द यानी कि वाक्य था, आपका जवाब बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आपसे प्रश्न, चलिए अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था फिजिक्स से ही, इजी प्रश्न पूछा गया है, कोई हार्ड प्रश्न नहीं पूछा गया है। जी नियतांक का मान होता है, जी नियतांक का मान क्या होता है, कितना होता है? तो ध्यान दीजिए छः पॉइंट छः सात गुणे दस के पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति केजी स्क्वायर। जो भी ऑप्शन में था अगर आप लगाए हुए हैं इस वाले मान को तो आपका जवाब बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न था आपके सामने, औरंगजेब की मृत्यु कब हुई? देखिए औरंगजेब की मृत्यु हुआ था यानी कि सत्रह सौ सात में हुआ था। कहाँ हुआ था? तो दक्षिण के अहमदनगर में हुआ था, ठीक है। आप लोग ध्यान रखिएगा, जो भी ऑप्शन में था सत्रह सौ सात लगाए हैं, आपका जवाब बिल्कुल सही है, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने था, बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है। अब आप हमें कमेंट में बताइए कि नहीं पूछा था कि है पूछा था। अगर बात किया जाए बहुराष्ट्रीय कंपनी के बारे में तो कोला हो जाएगा, पेप्सी हो जाएगा, सैमसंग हो जाएगा, हुंडई हो जाएगा, अमेजन हो जाएगा, एप्पल हो जाएगा, और भी बहुत सारे कंपनी है, ठीक है ना। तो नहीं पूछा गया था, क्या इससे रिलेटेड प्रश्न था? आप हमें इसका सही जवाब जरूर कमेंट में बताइएगा, ठीक है। बायोलॉजी से भी प्रश्न इजी ही आपसे पूछे गए हैं। कौन उभयलिंग है? देखिए उभयलिंग जीव का नाम पूछा गया था, ठीक है। तो केंचुआ भी है, जोंक भी है, घोंघा भी कुछ है। ऑप्शन में क्या था आप हमें कमेंट में जरूर बताइए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपके सामने, कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना कब शुरू किया गया, ठीक है, तो दो हज़ार सोलह में शुरू किया गया था। इसका योजना का नाम क्या था, यानी कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना कब शुरू किया गया, दो हज़ार सोलह में। जो भी ऑप्शन में था, आप अगर दो हज़ार सोलह को लगाए हैं आपका जवाब बिल्कुल सही है, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न भी आपसे I P L से पूछा गया था। देखिए यहाँ आर बी सी नहीं होगा, आर सी बी होगा, आर सी बी होगा, ठीक है। आर सी बी का कप्तान कौन था, यानी कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर का कप्तान बताना है, तो ध्यान रखिए कौन थे, यानी कि डुप्लेसिस थे, यानी कि फैफ डुप्लेसिस, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। देखिए करेंट यानी कि बिहार करेंट से भी आपके प्रश्न पूछे गए हैं। अगला प्रश्न आपसे था, देख लीजिए, पटना हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश वर्तमान में कौन है, तो विनोद चंद्रन है पटना हाई कोर्ट के वर्तमान न्यायाधीश, ठीक है। और ध्यान रखिए सॉरी मुख्य न्यायाधीश है वर्तमान में विनोद चंद्रन, जबकि पहले कौन थे, तो सर एडवर्ड डेन चेम्स कौन थे, चेमियर थे, ठीक है। जो भी था आपके ऑप्शन में क्या पूछा गया था, लेकिन इससे रिलेटेड प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए थे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, पक्षियों का पंख कौन सा अंग है। देखिए पक्षियों का पंख कौन सा अंग है, तो समजात अंग, जो भी ऑप्शन में दिया था आप लगाए हैं, आपका जवाब बिल्कुल सही है। देखिए कुछ ही प्रश्न मेरे पास आए थे जो मैं आपको जल्द ही बता दिया। आपका प्रश्न टोटल सौ का सौ टाइपिंग हो रहा है, धीरे धीरे प्रश्न आ रहे हैं। सभी प्रश्न को मैं इस वीडियो के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से आप सभी को कंप्लीट करा दूंगा और आप सभी लोग मिला लीजिएगा कि आपका कितना स्कोर हो पाया है इस बार के एग्जाम में। आने वाले भी जो भी स्टूडेंट है बिहार दरोगा या बिहार पुलिस के तैयारी करने वाले, जो भी वैकेंसी बिहार दरोगा में आने वाला है और जो बिहार पुलिस का आया है, आप लोग भी इस क्वेश्चन के माध्यम से समझ लीजिए कि बिहार का जो स्पेशल एग्जाम है किस लेवल के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। इसलिए आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। बाकी बचे प्रश्नों को मैं बहुत जल्द आप सभी को पी डी एफ के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से आप सभी को कवर कराने वाले हैं। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।